हाँ तो दोस्तों लॉरस लैब के Q3 के नंबर्स आ चुके हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको लॉरस लैब के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो रेवेन्यू का नंबर है वो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 14 परसेंटेज से गिरा है और ये नंबर आया है 1028 करोड़ पे। और जो प्रॉफिटेबिलिटी है, सॉरी ये रेवेन्यू का नंबर नहीं है, ये प्रॉफिटेबिलिटी है, तो उसके लिए मैं आपको सॉरी बोलता हूँ। तो ये नंबर 24 परसेंटेज से गिरा है और ये नंबर आया है 154 करोड़ पे। तो क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट हमें देखने को मिल रहा है। और अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करेंगे तो यहाँ पे 20 परसेंटेज से रेवेन्यू का नंबर गिरा है और जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो 43 परसेंटेज से गिरी है और ये नंबर आया है 154 करोड़ पे। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट है पिछले साल के मुकाबले कंपनी का आधा हुआ है और इसीलिए मार्केट इतना नेगेटिव वे में रिएक्ट कर रहा है। तो देखिए दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि कभी भी कोई भी कंपनी अगर किसी फाइनेंशियल ईयर में अगर आउट परफॉर्मेंस दिखा रही है in earning point of view, तो उसके आने वाला साल या तो कंसोलिडेशन होता है उनकी अर्निंग्स में या हमें अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। तो हमें लॉरस लैब के केस में यहाँ पे अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। तो देखिए यहाँ पे जो कंपनी के नंबर्स हैं बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म में मार्केट इसे नेगेटिव वे में ही लेगा और हम देख भी सकते हैं कि लगभग पाँच से छः परसेंट स्टॉक अभी हमें नीचे नजर आ रहा है। तो देखिए लॉरस लैब की अगर हम बात करेंगे तो एक long term point of view से ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है, लेकिन शॉर्ट टर्म में जो नंबर्स हैं तो वो मार्केट उसे नेगेटिव वे में ही लेगा। और देखेंगे अगर हम सेवन ट्वेंटी थ्री का इसका हाई है तो वहाँ से लगभग तीन सौ रुपये ये स्टॉक ऑलरेडी गिर चुका है। इन परसेंटेज वाइज ये नंबर फोर्टी परसेंटेज पे आता है, तो इसीलिए अच्छा खासा करेक्शन ऑलरेडी हो चुका है। तो जो अर्निंग्स यहाँ पे कम हुई है तो वो चीज़ें मुझे फैक्टर ही नजर आती है, लेकिन फिर भी शॉर्ट टर्म में यहाँ पे सेलिंग प्रेशर रहेगा, तो शॉर्ट टर्म के लिए अवॉइड कीजिए। लेकिन अगर एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करें तो मेरे ख्याल से इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने का काम कीजिए। तो दोस्तों मैं होप करता हूं कि लॉरस लैब के Q3 के नंबर के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.